गुरुजी बहुत सारे लोग जो हैं इस विशे पर चर्चा करना चाहते हैं कि हम मकान कैसे खरीदें क्योंकि रोटी कपड़े के बाद अगर कोई मोलभूत अवशकता है तो वो मकान की होती है व्यक्ति कई बार जमीन भी खरीद लेता है लेकिन बावजूद उसके उसका भोग नहीं कर पाता उसका सुख वो प्राप्त नहीं कर पाता वो उसको फलित नहीं होती है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत आसानी से बिना मेहनत किये बहुत सारी जमीन, बहुत सारा धन प्राप्त हो जाता है और कुछ लोगों के पास अपनी जो जमीन होती है वो भी चली जाती है तो ऐसा क्यों होता है? भवराजी आपने एक ही प्रशन में आने को प्रशन पूछ डाले सबसे पहले हम बात यह कर लेते हैं कि किसी जातक को भूमी का सुख होता है या नहीं होता है जब किसी पत्रका के अंदर भूमी का सुख होगा यानि मंगल उसका बलसाली होगा तो व्यक्ति को भूमी का सुख वाहन का सुख बच्पन से ही मिलता रहा है जैसे ही वो पैदा हुए उनके पास गाड़ी नहीं थी मकान नहीं था लेकिन जैसे ही पैदा हुए माता पिता को वाहन और गाड़ी का सुख मिल गया माता पिता को वाहन का सुख मिल गया मकान का सुख मिल गया क्योंकि उनके भाग में लिखा हुआ है ये सुख हम जातक की पत्रे का ये देखकर के कह सकते हैं कि ये जातक अपने मकाम में रहेगा अपनी गाड़ी में चलेगा इसलिए जन्मकुली ये बताती है हमें कि जिस व्यक्ति को मकान का सुख है वाहन का सुख है मंगल उसका बलसाली होना चाहिए क्योंकि मकान के कारग्र है मंगल कहे गए हैं मंगल जिस व्यक्ति का बलसाली होगा तो निश्यत तोर पर ऐसा व्यक्ति मकान का सुख भोगेगा ही भोगेगा चतुर्त भाव का स्वामी बलसाली होना चाहिए अगर मंगल की गुरु के साथ यूति बन नहीं हो तो ऐसे में विक्तिकों मकान का सुख निश्यत तोर पर होता है कोई संका की बात नहीं है अनेकों लगनों में जैसे कि अगर हम मकान की बात करें तो मंगल वहां इश्रौं होना चाहिए किसी भी लगन के लिए अगर मैं बात करूं लगनों की तो यहाँ पर यो कारक ग्रह कौन बन रहा है यह बड़ा महत्पूर है क्योंकि यो कारक ग्रह ही हमें सब कुछ दिया करता है अगर मंगल यो कारक ग्रह बन रहा हो तो निश्य तोर पर मकान का सोख व्यस्ति को मिलेगा है मिलेगा अब हमें ये देखना होगा कि मंगल किन लगनों में योकारक प्लानेट होते हैं मेस लगन में मंगल योकारक क्यों भूम का निभात है ऐसे ही करक लगन के लिए, सिंग लगन के लिए, विर्षिक लगन के लिए और मील लगन के लिए योकारक ग्रह है और अगर मंगल की सिती सुभ है तो निश्य तोर पर ऐसे व्यक्ति को मकान का सुख मिलता है गुरुजी जैसे कि आपने बताया कि यह जो मंगल ग्रहा है वो कही न कहीं जमीन का कारक ग्रहा है मैं आपसे ये जाना चाहूंगी कि कई बार ऐसा होता है व्यक्ति के पास जमीन होती है लेकिन वो अपनी जमीन का सुख प्राप्त नहीं कर पाता और वो जमीन जो होती है वो कई बार ऐसा होता है कि किसी दूसरे के पास से ले जाती है तो क्या उसका मंगल ग्रह कहीं न कहीं प्रभावित हो रहा है जिसकी वज़ा से इस तरह की प्रॉब्लम्स उसके जीवन में आती हैं बिल्कुर यह आपने बड़ा प्रेशन पूछा है कि हमें सबसे पहले हमें यह देखना होगा इसके लिए कि हमें जमीन कौन सी मिल रही है हमें दादा परदाओं से जो जमीन है व वो सेकेंड हाउस है और वहां की जमीन के जगडे निश्य तोर पर होंगे जब सेकंड हाउस के अंदर कोई प्लानेट ऐसा वेराजमान होगा कि वो आपको उस जमीन का सुख नहीं भोगने देगा आपने बहुत बार देखा हुआ कि लड़ाई जगडे कोट के चेहरी मुक तक उस जातक को जमीन का सुख नहीं मिलेगा जैसे आपने बात कहीं कि लड़ाई जगडे होते हैं तो मंगल अगर राहू के साथ विराजमान हो मंगल पर ऐसी दृष्टियां हो असो प्लानेटों की दृष्टियां हो तो कहीं ने कहीं उसका सुख कम हो जाता है या चतुर भूमी में समस्या कर देता है जो जगड़े की बात कर रहे हैं तो खासकर यह योग जो बनता है राहू और मंगल के कारण मंता है राहू अर अरु मंगल की यूत्यी अगर साथ में विराजमान हो एक दूसरे को देख रहे हो सैकिन हाउस भी वहाँ पर इन्बाल हो तो निश्यत और पैसा देखा गया है कि विक्ती जो है जीवन भर भूमी के चकर में लड़ाई जगडे में कोड का चेरी के चकर में लगा रहा है तो बिल्कुल दर्शको अगर आपके साथ भी इस तरह की कोई समस्या जीवन में आ रही है जमीन जायदात के लिए आपको परिशान होना पड़ रहा है आप अपनी ही जमीन का सुख प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं तो अब आपको परशान होनी की जरूरत नहीं है, आप गुरुदेव से मिल सकते हैं, उनसे आकर बात कर सकते हैं, अपनी कुंडली का निर्मान करवा सकते हैं, अंक जोतेश के माध्यम से, हस्त रेखाओं के माध्यम से, वास्तो के माध्यम से आप अपने जीवन को बहतर बना प्रियास कर सकते हैं। बिमारी का कारण बन जाती है जमीन उसकी परिशानी का कारण बन जाती है तो उन लोगों के लिए क्या कुछ खास है जूतिश में देखिए ये बात बड़ी मुख है जो आपने प्रेशन पूचा है कि जमीन हमने ली और अचानक से वहां पर रोग भी उत्पन हो गया रोग र करके उसके समस्याएं और खड़ी होती रहेंगी अगर मंगल छटे भाव में विराजमान हो जाए या हम सत्रूहंता बोलते हैं लेकिन लड़ाई जगड़े वहां पर भी होते हैं भूमी के चक्कर में सेकेंड हाउस से इनबॉल हो जाए तो जो कुटुम्ब की संपत्ति थ दादा पर दादाओं की संपत्ति थी उस संपत्ति को लेकर के जगड़े उत्पन हो जाते हैं और परिवार तूड जाता है जनब पत्र का में ऐसे बहुत सारी योग बनते हैं जो भूमी का सुक नहीं लेने देते हैं बिलकुल गुरदेव आपने बताया कि भूमी का सुक व्यक्ति कई बार नहीं प्राप्त कर पाता है जैसे कि आज हम अगर व्यक्ति को उसी के साथ जीवन में आगे बढ़ना है तो उन लोगों के लिए क्या कुछ खास है देखे चोटे-चोटे मकान में जो व्यक्ति रह रहा है और उसके अंदर वास्तु दोस लगता है कि आपको है क्योंकि वास्तु दोस तीन चीज़ें आपको अवश्य देखनी चाहिए आपकी टॉलेट कहां बनी हुए है आपका मंदिर कहां पर है आपका सायन कक्ष कहां प बिल्कुल गुरुजी जिस व्यक्ति को भूमी का दोश लग जाता है या जिसकी कुंडली में भूमी का दोश लगा हुआ होता है उन लोगों को क्या कुछ खास उपाए करने चाहिए देखी सबसे पहले तो आपको यह पत्र का देखनी पड़ेगी कि मंगल आपका बलसाली है या नहीं अगर मंगल बलसाली है तो छोटे-छोटे उपायों के हिसाब से उपाय भी कर सकते हैं और हनुमान जी महराजी की गिरपा हो सकती है तो आप ऐसे ही उससे निजात पा सकत हैं पत्र का जरूर दिखाना बहुत जरूरी है अगर पत्र का दिखाते हैं तो निश्यतोर पर जोटसी यह बता सकता है कि मंगल का दोस है या नहीं अगर मंगल का दोस होगा तो उपाय अलग होंगे अगर मंगल योकारक प्लानेट होगा तो उपाय अलग होंगे इसलिए चोटा सा उपाय में आगों बता देता हूँ कि इसके अंदर अगर कोई समस्या ऐसी है कि भूमी नहीं बन पा रही है, भूमी का सुख व्यक्ति को नहीं मिल पा रहा है, तो छोटा सा उपाय हनुमान जी महाराज का उपाय है, एक तिकोना जंडा लीजिए, लाल कलर का तिकोना जंडा लेकर के और उस पर पीले कलर से राम का नाम लिए, गुरुजी कई लोग होते हैं जो फैक्टरी खरीद लेते हैं, मकान खरीद लेते हैं, लेकिन जब आप भूमी उस चीज को लेकर उस चीज के लिए खरीदे हैं, जिस चीज को आपको बनाना है, लेकिन आप वो बना नहीं पाते हैं, जैसे फैक्टरी को लेकर व्यक्ति ने भूमी खरी दी लेकिन वो उस पर फैक्टरी का निर्माण नहीं करवा पाता है कई बार व्यक्ति अपना घर बनवाने के लिए भूमी खरीता है लेकिन वो अपना मकान नहीं बना पाता देखिए इस दोस की चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं लेकिन ये दोस ऐसा है कि जिस व्यक्ति की पत्रका के अंदर भूमी का सुक तो हो गया वाँ पर लेकिन कंसक्शन नहीं हो पा रही है वो फ्यक्ति बना नहीं पा रहा अपना गहन नहीं बना पा रहा किन कारणों से नहीं बना पा रहा इसकी पत्रका देखनी पड़ेगी कुंडी देखकर के बता सकते हैं कि व्यक्ति की पत्रका के अंदर फ्यक्ति का सुक है या नहीं जो ये भूमी खरी दी है देखिए भावनाजी हर भूमी हर वक्ति के लिए नहीं बनी मेरे पास बहुत सारे ऐसे उधारन है कि किसी वक्ति ने यहाँ पर दुकान खोली और दूसरी दुकान वहाँ जाके खोली तो ये दुकान तो चल लाई है ये शौप दो उसकी चल लाई है लेकिन दूसरी सौब नहीं चल लए है इसका मतलब है कि इस जमीन का सुख ही उसको धनवान बना रहा है अब हम बात करते हैं उपाय की कि उपाय विक्ति को क्या करना चाहिए देखिए उपाय के तौर पर अने को उपाय मंगल के कर सकते हैं लेकिन एक उपाय आपको जो आपने फैक्टरी खरीदी है जगे खरीदी है उसमें निर्वान कैसे किया जाए और उसमें देरी हो रही है तो ये उपाय रामवान का काम करेगा करना क्या है एक तुलसी जी का पौदा नौर्थ इस्ट में उस जगे पर लगा दीजिए गमले में लगा दीजिए और एक नई इंट खरीद करके उस पौदे की नीचे गार दीजिए ये कूशिस करनी पड़ेगी आपको कि उस पौदे का रखरकाब कोई विक्ति करे उस पर जल दे तो निश्य तोर पर ये दोस्ट जो होगा वो दूर होगा गुरुजी क्या जब भी हम जमीन खरीदते हैं या कभी भी हम भूमी ले भूमी का निर्माण भूमी पर निर्माण कराने जाते हैं तो क्या उससे पहले कुंडली को दिखवाना जरूरी हो जाता है देखी कुंडली को दिखवाना जब हम भूमी खरीद रहे हों तब भी दिखवा सकते हैं भूमी का सुख आपको है या नहीं बहुत बार ऐसे लोगों को देखा होगा आपने कि जिस व्यक्ति की पत्रका के अंदर भूमी का सुख नहीं है और बहुत लोग कहते भी हैं कि मैं भूमी जहां खरीता हूँ वाँ जगड़े हो जाते हैं या कोई ऐसा केस स्टार्ट हो जाता है वहाँ पर या तो जगड़े हो जाएं या कोई उसको घिर ले अनेकों ऐसी स्टियां समक्षा आती हैं व्यक्ति के लेकिन हमें कुल्डी जरूर दिखाने ही चाहिए अगर आप कुल्डी दिखा करके भूमी खरीते हैं कौन सा समय चल रहा है मंगल अगर योकारक प्लानेट है और मंगल योकारक की दसा में अगर भूमी खरेते हैं ऐसी सिती में आपको कभी भी जीवन में उस प्रोपर्टी को ले करके समस्या नहीं आएंगी अंतर दसाओं में मंगल अच्छा चल रहा हो महा दसा चल रही हो मंगल की तो ऐसे में व्यक्ति को उन दसाओं में समस्या नहीं आएंगी लेकिन अगर मंगल का एनिमी की दसा चल रही है सबोसकर बुद्ध की दसा चल रही और आप फैक्ट्री या मकान खरीदने चले गए तो निश्च तोर पर वही जगड़ा आपको कोट का चली तक पहुंचा सकता है आपने तो निवेश किया भूमी में कि दो पैसे मेरे बन जाएं लेकिन आप कोट का चली तक पहुंच गए तो दसाएं, अंदर दसाएं, महादसाएं हमें देखनी पड़ेंगी कि किस समय पर क्योंकि महूरत एक बड़ा विशेस महत जीवन में दरसाता है महूरत का एक अलग विशे है, कुंडी का एक अलग विशे है तो हम कहीं ने कहीं जनम पत्रिका के इंदे देख सकते हैं कि व्यक्ति का समय कैसा चला है अगर समय अच्छा चला होगा तो जमीन में मिट्टी भी सोना बन जाती है और अगर समय गलत चला होगा तो सोना भी मिट्टी हो जाता है गुरुजी कई बार ऐसा होता है व्यक्ति चाहता है कि मैं जमीन खरीद लू लेकिन उसकी कुंडली में इस तरह की योग नहीं है इस तरह के ग्रहे मजबूत नहीं है कि वो जमीन खरीदे तो उसके लिए क्या आल्टरनेटिव है क्या वो अपने साथी के नाम पर जमीन इतना बहतर रहता है तो किस तरह के अल्टरनेटिव जोतिश शास्त्र के अंदर है यह बड़ा अच्छा प्रेशन है आपका कि अगर किसी व्यक्ति की पत्रका के अंदर यह लिखा नहीं है कि उसको जमीन का सुख मिलेगा और उसके नाम पर खरीदे जब भी वो जमीन खरी देखने को मिल जाता है और हम भी उपाये बताते हैं अगर आपका मंगल योकारक प्लानेट नहीं है मंगल सुख नहीं है तो आप अपने नाम पर जमीन कभी न ले नहीं तो उसके अंदर जगडे फसाद अवश्य होंगे वहां पर हम यह सला दे देते हैं कि व्यक्ति अपन कहीं यह पत्रगा देखना बहुत जरूरी है कि उनकी पत्रगा के अंदर भी मंगल बलसाली है या और उनकी पत्रगा के अंदर बलसाली नहीं होगा तो नेश्य तोर पर वह समझ जाए जो आपकर आ रहें थी वह उनको आरम हो जाएंगी गुरुजी यह जो पार्टनर्शिप में ले हुई जमीने होती है पार्टनर्शिप में बनाई हुई फैक्टरीज होती है यह कैसे फलदाई हो देखे यहां पर हम पार्टनर्शिप की बात करें तो सबसे पहले हम इस बात को देखे के कि सत्तम भाव पार्टनर्शिप का है अ सत्तम भाव अगर व्यक्ति का बलसाली है तो निश्य तोर पर पार्टनाशिप उसको फलेगी अने था आप एक या चार पार्टनाशिप कर लीजिए पार्टनाशिप उस व्यक्ति को नहीं फलेगी पहले तो हम यह देखेंगे कि सत्तम भाव व्यक्ति का मजबूत है या नही बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि पार्णाशिब में धनवान हो जाते हैं और अनेकों लोग आपने देखे होंगे पार्णाशिब की और वो निर्धन हो गए उस व्यक्ति का भाग्या चल रहा था अकेले काम कर रहा था व्यक्ति लेकिन जैसे ही उसने partnership की तो वो धनीन हो गया जितना भी काम था वो और खराब हो गया तो यहां सत्तम भाव अगर बलसाली होगा तो हम यह कह सकते हैं कि partnership कर सकते हैं जब भी हम जमीन खरीदें तो अपने पार्टनर की कुंडली और अपनी जो कुंडली है उन दोनों की कुंडली का मिलान कराना उन दोनों की कुंडली को जाचना बेहत जरूरी हो जाता है चाहे हम बिजनिस करें, चाहे हम भूमी पार्णर्श्य मेलें, कोई भी वियोपार करें, तो हमें पत्रका देखना बहुत जरूरी है, बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे, कि जिस व्यक्ति की पत्रका मिलती हो एक दूसरे से, तो वो पार्णर्श्य बहुत करके भी पत्रका दिखाएं, कि मैं इस व्यक्ति के साथ काम कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं, जहां तक कि आप अपनी वाइफ के साथ भी प्राम नहीं कर सकते हैं, अपने बेटे के साथ भी काम नहीं कर सकते हैं, जब तक गुण नहीं मिलेंगे उनके, जैसे विवहा में गुण म पाड़ना शिफ लेगी तो निश्य तोर पर आप कोई भी काम, चाहे फैक्टरी लगा लें साथ में, चाहे कोई व्योपार कल लें, चाहे आप भूमी साथ में ले लें, तो ये काम आपके बड़ी सुलबता से हो जाएंगे. गुरुजी यहाँ पर आपसे जानना चाहें कि कुछ लोग जो होते हैं, जन्म जात ही भूमी वान होते हैं, जन्म से ही उन्हें बहुत जादा भूमी प्राप्त होती है, और कुछ लोग जो होते हैं, वो जन्म जात भूमी हीन होते हैं, या फिर अगर उनके पास भूमी होती तो आसे तो नहीं बैठा, यह तो पहले से ही विराजमान है, जब हमारा जन्म हुआ तो मंगल नीच का हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि हमें आज हमने मंगल नीच का नहीं किया, यह हमारे पिछले जन्मों के करमों के अनुसार मंगल नीच का विराजमान हुआ, अब आप या अपने भाई की क्योंकि मंगल भाई का भी कारक है अगर भाई की भूँमी हडपी है तो निश्यत तोर पर व्यक्ति का मंगल बलसाली नहीं होगा बलीन होकर के विराजमान होगा और आज जो लोग परिशान हो रहे हैं भूँमी के लिए क्योंकि वही लोग परिसान हो रहें भूमी के लिए जिनका मंगल बलसाली नहीं है उनका साथ नहीं दे रहा इसका मतलब यह हुआ कि पिछले जनवों में जो कर्म की आपने उनका भुकतान आपको भुकतना पड़ रहा है और भुमी खरीदने का सही समय जो होगा ऐसी व्यक्ति के लिए उसकी पिछले जनवों के कर्मों का बैलेंस जब खतम हो जाएगा जो उसने अपने भाई को कश्ट पहुँचाया था या किसी दोस्त की भुमी हडप कर ली थी आपने बहुत बार सुना होगा कि एक दोनों दोस्तों ने भुमी ली और अचानक एक दोस्त ने किसी दोके से दोका करके और भुमी हडप कर ली इसका मतलब यह हुआ कि मंगल कहीं निर्वल हो गया जब पत्रका के अंदर मंगल निर्वल हो जाता है तो ऐसे ही व्यक्ति को भुमी के लिए दर-दर भटकना पड़ता है उसका मकान जीवन भर नहीं बन पाता और यही कारण है कि हमारे जो ग्रह हैं यह बताते हैं हमें कि आप क्या कुछ करके आए हैं क्योंकि यह कर्मियोनी है जो आप करके आए हैं उसको यहाँ आपको भुगना पड़ेगा हम यह यह भी उधारन ले सकते हैं कि एक व्यक्ति अपंग है यह मानसिक संतुलन उसका जनम से ही परिशान कर रहा है तो उसका मतलब उसने यहाँ पर आकर के कुछ नहीं किया उसने किसी को कश्ट नहीं पहुँचाया और वो क्यों पीड़त है इसका मतलब यह हुआ कि पिछले जनमों का कर्म उसको यहाँ भोगतना पड़ेगा और जब तक उसका बैलन्स खतम नहीं होगा तब तक वह भोगतना ही रहेगा गुरुजी क्या हम अपनी कुंडली के माध्यम से भी यह जान सकते हैं कि क्या यह जो हमारे प्रारब्द है वही हमारे आज की जीवन को प्रभावित कर रहे है बिल्कुल यह बास सच है कि हम जनमे हैं हमारी पत्र का मैं सूर्य, चंद्रमा, मंगल बलसाली हैं, बलहीन हैं यह पिछले जनमों के कर्मों के अनुसार हमें प्राप्त हुए कोई भी एक ऐसा हाउस है ऐसा समझ लीजिये कि कर्म आपके हाथ में है एक ऐसा हाउस है जो 10th हाउस है, जो free will को दिखाता है 11 के 11 भाव आपके हाथ में नहीं है लेकिन एक 10th हाउस ऐसा है जो भगवान ने आपके लिए छोड़ रखा है कि आप जो करेंगे वो आपको भोगतना पड़ेगा इसलिए कर्मों का जो लेखा जोगा है वो हमें भोगना ही पड़ेगा इससे हमें कोई नहीं बचा सकता और भगवान स्वैम भी कर्मों के आड़े कभी नहीं आते गुरुजी ये तो बात हो गई मंगल ग्रह को लेकर भूमी को लेकर अब आपसे एक सवाल और जानना चाहूंगी कि भूमी लेते समय कौन-कौन सी चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए देखिए भूमी लेते समय हमें सामाने बातों का विसे ध्यान देना चाहिए कि जब भी आप कोई बिजनिस के लिए भूमी लेते हैं तो टी पॉइंट पर नहीं होनी चाहिए दूसरा साउथ फेस मकान हमें परिशान कर सकता है हमें अवोइड करना चाहिए उन मकानों को ब्यवपार के लिए खरीद रहें या फिर अपने रहने के लिए निवास के लिए खरीद रहें दोनों में वास्तू का अलग अलग प्रभाव होता है कुछ जगह ऐसी होती है कुछ भूमी ऐसी होती है कि जो हमें केवल अपने काम के लिए खरीदनी है अपना ओपिस बनाना है फैक्टरी बनानी है लेकिन कुछ भूमी ऐसी होती है कि कोई हम अपने मकान के लिए जहां मैं सुक सांधी चाहिए तो उसका फॉर्मूला अलग हो सकता है वो रास्ता अलग हो सकता है विल्कुल दर्ष को तो भूमी खरीदते समय आपको किन-кिन बातों का ध्यान रखना है किन-किन चीज़ों का आपको परहेस करना है कौन से दिशा में आपको भूमी खरीदनी है अगर आप फैक्टरी लगवाना चाहते हैं तो कौन से दिशा आपके लिए बहतर रहेगी ऐसे बहुत सारे सवाल है जिनका जवाब आप गुरुजी के पास आकर ले सकते हैं अपनी कुंडली दिखवा सकते हैं नमबर आपकी स्क कि बारी नमस्कार